नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी जिसे खाकर आपको मज़ा ही आ जाएगा और ये ख़ास करके ना सर्दियों के लिए ख़ास है। जितनी इसकी तारीफ़ करो उतना कम है। आज मैंने बनाया बढ़िया सा gajar ka halwa और उसके साथ ये झटपट वाली rabdi और इन दोनों का कॉम्बिनेशन तो आपको पता ही है। कहीं भी आप चले जाओ शादियों में या फिर कहीं बाहर सर्दियों में तो आपको इन दोनों का कॉम्बिनेशन मिलेगा ही मिलेगा और ये इतना मज़ेदार लगता है ना जिसकी कोई हद नहीं है। तो मैंने आज इसे घर पर ही बनाया और सच बता रही हूँ, ये gajar ka halwa और साथ ही साथ ये लच्छेदार rabdi खाने में बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे gajar ka halwa, वो भी काफ़ी कम मेहनत में। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर मैंने ले लिया है दो गाजर, ये दोनों कम से कम 500 ग्राम जितनी है। इसके ऊपर का छिलका आपको निकाल लेना और छिलका निकालने के बाद इसे अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। और वॉश करने के बाद वैसे तो हम गाजर जो होती है ना उसे कसते हैं, यानी कि कद्दूकस करते हैं, पर आज हम ऐसा नहीं करेंगे। मैंने आपको पहले ही कहा कम मेहनत में, यानी कि इसके छोटे-छोटे आपको टुकड़े कर लेने हैं इस तरह से। और इन छोटे-छोटे टुकड़े करने के बाद इसे आपको मिक्सर जार के अंदर डाल देना है सारे ही टुकड़े। देख सकते हैं इस तरह से थोड़ी सी कम मेहनत हो जाएगी और ये हलवा भी खाने में बहुत बढ़िया लगता है। अब पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस गाजर को ही आपको पीस लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने गाजर को पीस लिया है। उसके बाद गैस को ऑन करके एक कढ़ाई रख दे और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच घी। जैसे ही घी गर्म हो जाए तो इसके अंदर ये पीसी हुई गाजर आपको डाल देनी है। अब लगातार इसे धीमी आंच पर चलाते हुए इसे आपको भूनना है तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए भूनें, क्योंकि गाजर को जितना आप अच्छे से भूनेंगे उतना ही उसका जो हलवा है वो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पर बिल्कुल लो फ्लेम पर यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर आपको सात से आठ मिनट तक इसे भूनना है। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे दूध। तो ये एक गिलास जितना और कप में देखने जाए तो दो कप जितना लगातार चलाते हुए अब इसे आपको और पकाना है जब तक दूध अच्छे से सूख जाए। तो इसी तरह से चलाते जाए और इसे पकाते जाए। साथ ही साथ मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आधा कप चीनी। अब चीनी है ना, आप इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं जितना आप मीठा खाना पसंद करते हैं, क्योंकि आज मैं gajar ka halwa और rabdi साथ में बनाने वाली हूँ, क्योंकि rabdi भी बहुत मीठी होती है, इसलिए मैंने चीनी कम की है। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अच्छे से इसे भी पकाने के बाद मैंने आधा कप जितना इसके अंदर खोया यानी कि फीका मावा डाल दिया हाथों से ही मसल कर। अब लगातार चलाते हुए इसे हम और पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि गाजर के हलवे को जितना आप अच्छे से पकाएंगे उतना ही वो स्वाद देगा। अब ये पक रहा है, दूसरी साइड मैंने ना एक छोटे से पैन में डाल दिया एक बड़ा चम्मच घी। जैसे ही वो घी गर्म हो जाए तो काजू, बादाम और किशमिश ये सारे मैंने थोड़े-थोड़े ले लिए। आप चाहें ना तो कोई कितनी भी क्वांटिटी में ये ले सकते हैं। किशमिश फूल जाए तब तक इसे भूनना है। अब घी के साथ ही ये सारे भुने हुए ड्राई फ्रूट्स आपको ये हलवे में डाल देने हैं।
लगातार चलाते जाना है, पकाते जाना है। इसी के साथ थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच जितना, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बनकर तैयार है हमारा Gajar ka halwa. बस अब थोड़ी सी खसखस यानी कि पॉपी सीड डाल देंगे एक चम्मच जितने और इसे मिक्स कर लेंगे। तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी है Gajar ka halwa. और झटपट वाली Rabdi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले ली है काजू कतली। बस ये दस मिनट में Rabdi बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर काजू कतली के मैंने आठ से नौ टुकड़े लिए यानी कि पीसेस लिए। पैन में हम डाल देंगे 500 सौ एम एल दूध और इसे उबाल आने तक हम पकाएंगे। तो यहाँ पर दूध आप कोई भी ले सकते हैं जो आपके घर पर आता है, पैकेट वाला या फिर भैंस का, जो भी। दूध में आप देख सकते हैं अच्छा उबाल आ गया है। तो अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ चीनी। तो मैं इसके अंदर आधा कप ही डाल रही हूँ क्योंकि काजू कतली भी मीठी होती है, इसलिए फिर भी आप अपने हिसाब से चीनी डाल सकते हैं। अब चीनी को अच्छे से मिक्स करने के बाद ये आठ से नौ टुकड़े हम काजू कतली के इस तरह से तोड़कर यानी कि हाथों से ही मसल कर डाल देंगे और इसे लगातार चलाते जाएंगे। और आप देखेंगे क्योंकि देखिए इसके अंदर काजू है ना, तो काजू जो है ना वो बहुत ही जल्दी सारी चीज़ों को सोक कर लेता है। तो ये Rabdi इसलिए झटपट वाली है। तो आप चाहें तो इससे भी मिक्स कर सकते हैं या जिससे हम पाव भाजी मैश करते हैं ना, पाव भाजी मैशर से, उससे भी मैश कर सकते हैं। तो बस इस तरह से मैश करते जाओ और ये जल्दी से गाढ़ी हो जाएगी क्योंकि इसके अंदर हमने काजू कतली डाली है। लगातार चलाते जाएं, दो से तीन मिनट में हो जाएगा। थोड़ा सा इलायची का पाउडर, थोड़े से कटे हुए काजू और बादाम और तैयार है। आप देखिए लच्छेदार Rabdi. और सच बता रही हूँ, ये जो घंटों मेहनत वाली Rabdi होती है ना, उससे भी टेस्टी ये लगती है। एक बार ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ग्लास ले लिया। आप सर्व कैसे भी कर सकते हैं, ज़रूरी है जैसे मैं कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने ये आधे तक हलवा डाल दिया है बढ़िया सा गाजर का। और ऊपर आप देख सकते हैं कितनी ये लच्छेदार Rabdi है। तो बस सर्दियों में और क्या ही चाहिए, बहुत ही बढ़िया डेजर्ट है। कोई गेस्ट आ रहा है या फिर आपको कुछ मज़ेदार सा खाना है तो आप ये बना सकते हैं घर पर काफ़ी आसानी से। आप इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.